मेरा नाम मनज कुमार सिंग है मैं पुर्णा गुमास से गाउं से हूँ मेरा खामुल रामपुर ब्लोक है डिस्टिक कला हंडी पूरिशा पहले तो हमारा इधर खूल नहीं था पढ़ने के लिए बहुत दिक्कत हो रहा था पांच वी तक सिफ स्कूल था पांच वी स्टाड़ा तक पढ़ा लेकिन पढ़ने का इंट्रेस्ट है फेर मैं चला गया अपनी मामा के घर में नब्रांपुर डिस्टिक फेर दस भी तक पढ़ा पढ़ाई पूरी करके अपनी गाउं आया ग्रामबिका से ओर्गनाइज था वो एक हमारा गाउं में प्लानिंग किये थे एक माइक्रो हाइडरो बना निकली क्या है माइक्रो हाइडरो कुछ बहुत इंट्रेस्ट आया कुछ निया ची तो उन लोगों में कुछ इलेक्टरी निकलाएगा तो मैंने अपनी मामा दा घर में ओ नब्रांपुर है ना तो थोड़ा टाउन है तो अधर देखा था एलेक्री लेकिन उसके बारे में जानकारी नहीं था हमारा गाउं में कुछ नहीं एलेक्री कैसे निकलेगा तो इसके बाद मैंने पूछा दो तीन साब लोगों तो लोग बोले कि नहीं नहीं, एसे हम पानी से बिजली निकाल लेंगे, ऐसा बोला, तो बहुत इंट्रेस्ट आया. और यूदू एक साल लग गया। घाम होतोटि उसमें बहुत काम के महनत भी दूस में अंट्रेष्ट जोस के साथ गाहूवाले के साहथ। उसके बाद घोड़ा मेरे को इलेक्टरी के बारे में ठोड़ा कुछ जनकारी हुआ कि कैसे इलेक्टरी कौनसा नेगेटिप है, कौनस इंट्रेस्ट आया वह बहुत अच्छा है लाइट जब चालू हुआ उसके बाद बहुत कुछ सिह लिया था विजिसे घर वाइरिंग या पोल वाइरिंग हो और कुछ आर्थिंग डालना हो तो सब कुछ काम जेनरली आ गया तो मेरेको लगाब हो गया कि इलेक्री के पार्ट मैंना सोलार के उपर जानकारी लेने के एक सिल्पो का साथी का ट्रेनिंग था प्रोग्राम भुवनेशन वो मेरेको बुलाया है उसके बाद सेल्पो से जॉइंट होगा है ट्रेनिंग लिया सूरज का किन्न हर टाइम रेता है जब बारिश होगा थोड़ा दीम होगा उस ट आज़ेक्ट आ रहा था जैसे कि आमारा और सोलार रेफ्रीजेचर और सोलार काट पेंटर वोम लाइटिंग अभी आगे और ज्याधा प्रोजेक्ट के लिए इंट्रेस्ट है क्योंकि जितने से सोलार में जितने अंदर गोसों भी उतना मजा आता है झाल झाल